Good morning student, welcome to C R international school online study system, class twelfth, subject physical education, lesson number ten, training in sports, topic endurance और मेथड ऑफ एंड्योरेंस डेवलपमेंट पढ़ेंगे, जिसका अर्थ होता है सहनशीलता और सहनशीलता के विकास की विधियाँ। मेरा आंसर है सहनशीलता शारीरिक योग्यता का एक घटक है। सहनशीलता का निर्धारण श्वसन तंत्र द्वारा होता है। सहनशीलता प्रतियोगिताओं, स्वास्थ्य ट्रेनिंग व अन्य शारीरिक क्रियाओं को करने में विशेष रूप से सहायक होती है। सभी प्रकार के खेलों में सहनशीलता उच्चतम स्तर प्रदान करती है, अर्थात यह खेल क्रियाओं के लिए क्षमता में वृद्धि करती है। सहनशीलता खेल क्रियाओं हेतु खिलाड़ी को उच्चतम क्षमता प्रदान करती है। अब हम बात करते हैं सहनशीलता के विकास की विधियाँ। सहनशीलता का विकास विभिन्न प्रकार की शारीरिक क्रियाओं द्वारा किया जाता है। सभी शारीरिक क्रियाएं एरोबिक व एनारोबिक क्रियाओं पर आधारित होती है, जिनका विकास विभिन्न प्रकार की एरोबिक व एनारोबिक सहनशीलता के रूप में किया जाता है। सहनशीलता का विकास विभिन्न शारीरिक क्रियाओं द्वारा किया जाता है, जो इस प्रकार है। सहनशीलता के तीन प्रकार है। नंबर वन है सतत अथवा निरंतर प्रशिक्षण विधि। निरंतर प्रशिक्षण विधि में किसी भी क्रिया की निरंतरता का होना होता है। इस विधि में किसी व्यायाम को लंबी अवधि तक बिना रुके निरंतर या लगातार किया जाता है। इस पद्धति में क्रिया की सघनता कम होती है क्योंकि व्यायाम लंबी अवधि तक चलता है। इस विधि में सहन क्षमता को बढ़ावा मिलता है। उदाहरण, इस प्रकार के उदाहरण के लिए क्रॉस कंट्री, मैराथन व लंबी दूरी की दौड़ें होती हैं। इस विधि में व्यायाम करने की अवधि कम से कम तीस मिनट होनी आवश्यक है और व्यायाम अधिक से अधिक खिलाड़ी की क्षमता पर निर्भर करता है। निरंतर प्रशिक्षण विधि के लाभ। इस विधि के व्यायामों से इच्छा शक्ति दृढ़ हो जाती है तथा थकावट की दिशा में लगातार कम करने से व्यक्ति दृढ़ निश्चित बन जाता है। अच्छे परिणाम प्राप्त करने के लिए व्यायाम की सफलता को बढ़ावा मिलता है। पॉइंट नंबर टू है अंतराल प्रशिक्षण विधि। इस विधि का प्रतिपादन फिनलैंड के एथलेटिक प्रशिक्षक बिकिला ने वर्ष 1920 में किया था।
इसके अनुसार प्रशिक्षण के बीच में आराम का होना अति आवश्यक है। इस विधि में प्रशिक्षण देने से आराम के समय पुनः शक्ति प्रदान करने का अच्छा समय मिलता है। वास्तव में अंतराल प्रशिक्षण विधि प्रयास एवं पुनः शक्ति प्राप्त के सिद्धांत पर आधारित है। इस प्रशिक्षण विधि का आधार इस बात पर है कि कार्य करने से शरीर चलता है, उसे थकान को दूर करने के लिए आराम की आवश्यकता पड़ती है। यदि कार्य के बीच में आराम मिलता रहे तो क्षमता बढ़ती रहेगी। अंतराल प्रशिक्षण विधि के मुख्य लाभ हैं। इस विधि में प्रशिक्षक अपने सुझाव दे सकता है, खिलाड़ी की उन्नति को आसानी से मापा जा सकता है, श्वसन क्रिया व रक्त संचार पर अच्छा प्रभाव पड़ता है। पॉइंट नंबर थर्ड है फार्टलेक प्रशिक्षण विधि। यह विधि एक प्रकार की क्रॉस कंट्री दौड़ पर आधारित है। इसमें दौड़ के साथ साथ विभिन्न प्रकार के व्यायाम भी शामिल होते हैं, जो दौड़ को रोककर या धीमा करके या दौड़ते दौड़ते किए जाते हैं, जैसे मेंढक कूद, बैठे कूद, लंगड़ी दौड़ आदि। यह व्यायाम कितनी देर हो और प्रशिक्षण में क्या क्या व्यायाम शामिल किए जाएं, यह प्रशिक्षक प्रशिक्षण प्राप्त खिलाड़ी की आयु, क्षमता व अनुकूलन के अनुसार तय करता है। यह प्रशिक्षण साधारणतः पर्वतीय क्षेत्र में कराया जाता है। यह अनुमानतः सभी प्रकार के खेलों के लिए उत्तम विधि है। इस विधि को दूसरे शब्दों में रफ्तार का खेल भी कहा जाता है। इस विधि में समय पर विशेष बल दिया जाता है, जो खिलाड़ी के स्तर को ध्यान में रखकर निश्चित किया जाता है। ये थे सहनशीलता के प्रकार और सहनशीलता की विधियाँ। Thank you and have a nice day.